Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो हम डिज़ाइनर Boat neck blouse बनाएंगे और इसे हम प्रिंसेस कट 35 साइज़ का बनाने वाले हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग लेना है वन मीटर और मेन फैब्रिक भी हमने वन मीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो स्क्रीन पर जो मेज़रमेंट दिख रहा है वही लेते हुए हमें इसकी मार्किंग करनी है। तो यहाँ पर देखिए टोटल लेंथ इसकी हम 13.5 इंच रखेंगे। डेढ़ इंच हमने मार्जिन का लिया है क्योंकि हम इसमें प्रिंसेस कट बना रहे हैं, तो हाफ इंच हमने उसके लिए लिया है और वन इंच तो हम एक्स्ट्रा लेते ही हैं। तो चौक से इतनी मार्किंग प्रॉपर नहीं दिख रही तो मैंने यहाँ पर पेन यूज़ किया है, पेंसिल यूज़ की है। अभी हमें यहाँ पर शोल्डर ले लेना है, तो शोल्डर का हाफ लेना है। शोल्डर है हमारे फोर्टीन इंच, इसका हाफ लेना है सेवन इंच। आर्महोल लेना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहाँ से हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो चेस्ट है हमारा थर्टी फाइव, उसका फोर्थ पार्ट लेना है यहाँ पर। तो थर्टी फाइव का फोर्थ पार्ट होगा एट पॉइंट सेवन फाइव, यानी कि पौने नौ इंच। तो पौने नौ इंच पर हम मार्किंग करेंगे और यहाँ पे two point five inch plus करना है मार्जिन के लिए। वेस्ट है ट्वेंटी एट, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे सेवन इंच, टू इंच टक्स के लिए और टू पॉइंट फाइव इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करना है। वन इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। ये देखिए इस तरीके से। यहाँ से हम थ्री इंच पे मार्किंग कर रहे हैं। टक्स पॉइंट हमारा टेन इंच पर आएगा तो टेन इंच पे मार्किंग करनी है और यहाँ से हमें थ्री पॉइंट फाइव इंच लेना है। यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट का शेप देना है। ये देखिए इस तरीके से। टक्स की जो विड्थ है वो हम टू इंच की रखेंगे। लेंथ में हमें इसे टू पॉइंट फाइव इंच लेते हुए शेप देना है। तो देखिए हमने इसका शेप दे दिया है। यहाँ से हमें फाइव पॉइंट टू लाइन आ रही है तो यहाँ पर भी हमें फाइव पॉइंट और दो लाइन लेनी है। इस तरीके से मार्किंग करनी है और यहाँ से लाइन को ड्रॉ करना है। अभी हम इसको कट करेंगे।
तो देखिए हमने इसको कट कर लिया। अब यहाँ पर हम नेक की मार्किंग करेंगे। नेक की विड्थ फोर इंच रखेंगे। नेक की लेंथ हम यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव इंच रख रहे हैं। एक बॉक्स बनाना है और इसमें एक राउंड शेप ड्रॉ करना है। ये देखिए इस तरीके से हमने राउंड शेप ड्रॉ कर लिया है। अभी हम इसको कट कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने ये fabric cut sorry paper cut किया और सेम जो बैक वाला पार्ट हमने बनाया ना सेम वैसे ही कट करना है इसको। यहाँ पर हम नेक के इस तरीके से मार्किंग करेंगे, एज इट इज़ मार्किंग करनी है। यहाँ से नेक की लेंथ हम थ्री इंच ले रहे हैं। यहाँ पर राउंड शेप ड्रॉ करना है। अब जो यहाँ पे नेक ड्रॉ किया उसके नीचे वन इंच पे की मार्किंग करनी है। यहाँ से हम थ्री पॉइंट फाइव इंच ले रहे हैं। नीचे के साइड से हम मार्किंग करेंगे टू पॉइंट सेवन फाइव इंच पर, पौने तीन इंच पर। यहाँ पर इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करना है। इस तरह से हल्का सा राउंड दिया हमने। अभी देखिए जो हमारा नेक है उसको हम कट करेंगे। नेक को कट कर दिया है। अब देखिए जो नीचे वाला शेप है ना उसको हमें थोड़ा आगे की साइड बढ़ाना है। तो ये वाला जो फैब्रिक है, जो हमारा ये फ्रंट वाला पार्ट है ना, उसकी एज इट इज़ मार्किंग कर लेनी है नेक की। उसके अकॉर्डिंग जो उसकी डिज़ाइन होगी ना वो हम यहाँ पर बनाएंगे। तो देखिए राउंड देख लेना है आपको कि कहाँ तक है। तो ये आ रहा है थ्री पॉइंट और टू लाइन, तो यहाँ पर भी थ्री पॉइंट टू लाइन पर मार्किंग की। इस तरीके से राउंड शेप दिया। अब इसे नीचे के साइड हमें टू पॉइंट फाइव इंच तक ले जाना है। आप two point twenty five inch तक भी ले सकते हैं इसको। तो मैंने यहाँ पर टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच लिया, इस तरीके से शेप दिया। यहाँ से हम शेप इस तरीके से देंगे। इसे हमें कट करना है।
तो देखिए ये हमारा इतना कट हो गया। अब इतना लाइनिंग फैब्रिक हमारे पास बचा हुआ है, तो हमें यहाँ पर जॉइंट लगाना होगा, उसके बाद हम इसको कट करेंगे। तो अभी हम पहले मेन फैब्रिक पर फ्रंट पार्ट को कट कर लेते हैं। तो इसको फोल्ड कर लिया, यहाँ पर हम इसको इस तरीके से रखेंगे और इसे कट करेंगे। अभी यहाँ पर देखिए हम पाइपिंग लगाएंगे फ्रंट पार्ट में। तो मैंने यहाँ पे धागे वाली पाइपिंग यूज़ की है। हम अंडरग्राउंड पाइपिंग लगाना सीखेंगे यहाँ पर। तो वैसे तो हमने नॉर्मली पाइपिंग लगाई है, लेकिन आज हम अंडरग्राउंड पाइपिंग लगाएंगे। तो देखिए इसको इस तरीके से स्टिच करना है और कभी भी हम पाइपिंग लगाते हैं तो हमें सिंगल फुट ही यूज़ करना है पाइपिंग लगाने के लिए। तो यहाँ पे राउंड में पाइपिंग लगाई, मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर हमने लाइनिंग फैब्रिक रखा है और जो इसको पिनअप कर लेना है। और जो पहले स्टिच की थी ना उसी के ऊपर हम एक स्टिच करेंगे इस पर। ये देखिए इस तरीके से। यहाँ से एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको कट करना है। पूरे ही नेक पर हम कट लगाएंगे। इसको इस तरीके से पलट लेना है। पलटने के बाद हम इस पर एक आयरन लगाएंगे और इसको स्टिच करेंगे। तो यहाँ से फिनिशिंग से एक स्टिच लगा लेनी है। साइड से भी स्टिच कर लेना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। तो देखिए इस तरीके से हम एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे। यहाँ पर प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर देना है। दूसरा पार्ट भी स्टिच करना है। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। अभी जो हमारा इसके ऊपर वाला पार्ट था ना, उसको हमने सेंटर से स्टिच करके और पेपर के तरीके से, पेपर जैसे कट किया था सेम वैसे हमने इसको कट कर लिया। पेपर को रखकर एज इट इज़ मार्किंग करते हुए कट किया है। मेन फैब्रिक को भी कट कर लिया। अब इसमें हमें पाइपिंग लगानी है नेक पर और गोलाई पर। तो इसमें भी हम अंडरग्राउंड पाइपिंग ही लगा रहे हैं।
ये देखिए, यहाँ पर कॉर्नर निकालते हुए स्टिच करना है। यहाँ पर हम इसमें कट लगाएंगे। कट लगाने के बाद हम इस पर एक बार आयरन करेंगे तो ये जो नेक वगैरह होगा तो वो अच्छे से सेट हो जाएगा। तो मेन फैब्रिक पर रखने में हमें इजी होगा ये, ठीक है, और प्रॉपर फिनिशिंग भी आ जाएगी। तो पहले इसे तरीके से पिनअप कर लेना है हमको। फिर हम इसको स्टिच करेंगे। तो जैसे पहले हमने स्टिच लगाई थी पाइपिंग लगाने पर, सेम वैसे ही स्टिच लगा लेनी है उसी के ऊपर। ये देखिए, पिन वगैरह निकाल कर हमें इसको साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट करना है और पूरे नेक पर कट लगाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से पलट लेना है। यहाँ पर इसको इस तरीके से पलट लेना है। किसी भी टूल से आप इसको पलट सकते हैं इजीली। ये देखिए, इस तरीके से हमने पलट लिया है इसको। ये देखिए, एक बार इस पर आयरन करेंगे। आयरन करने के बाद हमने यहाँ पर एक डोरी ली है, रेडीमेड डोरी ली है ये मैंने। तो देखिए, आयरन करने के बाद मैंने रेडीमेड डोरी ली और स्क्वायर पीसेस लिए हैं। तो स्क्वायर पीसेस हमने टू टू इंच के लिए हैं। डोरी की जो लेंथ है वो हमने सेवन इंच की रखी है। इस तरीके से लटकन बनानी है और इसको यहाँ से इस तरीके से सेंटर से फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पर इस टाइप की एक हमारी बो टाइप की बन जाएगी डोरी से और उसके सेंटर पर हमें स्टिच कर लेना है।
ये देखिए तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। इसको भी हम रखेंगे साइड में। यहाँ पर हमें इसे सेट करना होगा। तो देखिए, यहाँ से शोल्डर को स्टिच करेंगे और यहाँ से दूसरे शोल्डर को स्टिच करना है। यहाँ से हम इसको इस तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए, पैड रखा है मैंने इसके नीचे और फिर ही आपको सेट करना है, क्योंकि बॉडी बॉडी के अंदर जाएगा तो पूरा ये जो पफ का शेप है वो हमारी बॉडी में आएगा ना। तो पहले आपको पफ रख लेना है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको ऊपर वाला जो पार्ट है उसको स्टिच करना है, तो उसमें प्रॉपर फिटिंग आ जाएगी आपकी। ठीक है, यहाँ से हम इसको स्टिच करेंगे और यहाँ से भी स्टिच कर लेना है क्योंकि हमने इसे पिनअप कर लिया है। जितना भी एक्स्ट्रा है उसको हम कट करेंगे। अब यहाँ पे हमें डोरी जो है हमारी पाइपिंग वो लगानी है और इसे भी हमें अंदर ग्राउंड करना होगा, तो हम इसके अंदर पट्टी लगाएंगे। पट्टी से ये पूरी जो पाइपिंग है वो कवर हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच की पट्टी ली है, डबल करते हुए इस तरीके से स्टिच कर लेना है। साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे, अंदर के साइड इसको पलट देना है। यहाँ पर हमें पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच की गोलाई देनी है। ये देखिए, पैड रखेंगे तो कितना प्रॉपर शेप आ रहा है फ्रंट पार्ट का। और जो हमने यहाँ पर ये बो बनाया था डोरी से, उसको हमें यहाँ पर स्टिच कर देना है। ये देखिए, इस तरीके से हमारा फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। और इसका स्लीव्स और बैक पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।